हेलो एबरीवन वेलकम टू संजनास क्रियेटिविटी चैनल आज की वीडियो गार्डन डेकोरेशन रिलेटेड हैं आप इसे गार्डन या पालकनी डेकोर आइडियास कह सकते हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको थ्री डिफरेंट डियाइवाइस बना के दिखाऊंग तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से यूनिक स्टाइल में और आसानी से हम ये डियाइवाइस बनाते हैं तो जो सबसे पहला DIY है उसके लिए मैंने canvas लिया है ये मेरी पूरानी painting थी इसपे ही मैं अभी Jason apply करूँगी और Jason apply होने के बात उसके उपर में white acrylic paint apply करूँगी ये पूरानी painting کو ही मैं use करने हूँ next DIY बनाने के लिए और जब ये dry हो जाएगा तो उसपे हम decoupage करेंगे यह आते हैं और हमें चाहिए मॉड पोच उसके बाद हमें चाहिए एक्रेलिक कलर्स और कुछ फ्लैड ब्रशेस तो हमें हर राउंड ब्रशेस भी चाहिए और फ्लैड ब्रशेस भी चाहिए उसके बाद यह नैपकिन कुछ इस तरह से आते हैं और इसका जो बेस होता है उसे ह में निकाल लेना होता है उसके बाद अब मैं जो इसका एक पोरिशन है उसे कट कर लूँगी और हमें नैपकिन को कुछ इस तरह से हाथ से ही जितना सर्फेस चाहिए उतना काट के लेना होता है तो मुझे ये पूरा डिजाइन ही चाहिए था तो मैंने बस जो उपर का पोर्शन है उसे तड़ा हाथ से निकाला अब हमें जो सर्फेस है उस पे मौड़ पॉच अपलाई करना है मौड़ पॉच अपलाई करने के बाद कुछ इस तरह से हमें से स्टीक करना है और ड्राइ प्रश की हेल्प से हमें इवनली इसे इस तरह से स्प्रेड करना है ताकि कोई बबल्स ना फोर्म हो और ये इवनली स्प्रेड हो जाए तो जो बाकी के और तीन जो नैपकिन्स थे उसको मैंने इस तरह से दीरे-दीरे कुछ portions उसके इस तरह से हाथ से ही cut कर लिये हैं तो हाथ से अगर आप cut करते हैं इसे तो फिर बहुत ही आसानी होती है इसको merge करने में तो similar way में ही हमको पहले mod pouch apply करना है और दीरे-दीरे dry brush की help से हमें इसे stick करते जाना है तो जब पहले अब इस नैपकिन्स को या इस जो इसके तुकडे हमने cut के लिए इसे stick करते जाओगे तो ये कुछ इस तरह से ही दिखने लगेगा लेकिन जैसे जैसे हम आके बढ़ेंगे इस दियारे में आपको पता चलेगा किस तरह से हम इसे merge भी करते हैं तो नीचे का जो portion है उस पे मैंने कुछ इस तरह से stick किया है अब जो पर side है canvas का उस पे में ये birds का जो design है और paper है उसको इस तरह से stick कर लोगे तो similar way में ही हमें पहले mode pouch apply करना है और उसके बाद हमें धीरे धीरे से stick करते जाना है तो कुछ इस तरह से मैं अभी सारे जो napkins है जो cut कर लिए है उसे stick करते जाओंगे तो कुछ इस तरह से मैंने थोड़े थोड़े parts में नैपकिन को divide करके हातों से ही cut करके इस तरह से side में ही जो flowers है जो birds है बेटरफ्लाइस है उसको इस तरह से stick कर लिया है अभी जो first task है वो बस हमने पूरा जो हमारा napkin था उसे stick कर लिया है उसके बाद जो अभी base portion है उसको हमें paint करना है तो अब देख सकते हैं जो napkin का color था वो white है लेकिन मैं उसे अभी change करने वाली हूँ तो जितना भी design है उसे चोड़ के मैं यह आपे paint apply कर रही हूँ इसके लिए मैंने acrylic colors लिया है acrylic paint लिया है अब चाहे तो chalk paint का भी use कर सकते हैं लेकिन मैंने यह आपे acrylic paint लिया है तो कुछ इस तरह से धीरे धीरे हमें इस paint को apply करना है और हमें अब मैं यह painting करके complete कर लेती हूँ तो ध्यान रखें कि जो भी हमारा design part है इसके उपर जैसे कि फ्लावर से बर्ड से उसको skip करते हुए यह paint करना है और अगर आप color नहीं करना चाहतें तो white background भी आप इसकी रख सकते हैं तो जब हम इसकी इस तरह से coloring करते हैं base पे तो क्या होता है कुछ portion जो है वो fade हो जाता है जो deco page paper पे जो design है उसका जो portion है वो fade हो जाता है तो इसकी लिए फिर से उसे highlight करने के लिए अगर fade नहीं भी हुआ है तो हमें highlight करने के लिए कुछ इस तरह से हम उसके उपर color apply करेंगे अब चाहे तो water color का use कर सकते हैं इस work के लिए लेकिन मुझे थोड़ा सा bright रखना था इसलिए मैं acrylic colors यूज़ कर रही हूँ water color का effect बहुत ही अच्छा देता है बहुत ही मतलब वो उसमें merge हो जाता है लेकिन यहाँ पर जो flowers है जो red color में है violet color में है उसके उपर में वही color acrylic colors apply करके बस उसे highlight कर रही हूँ मैं सारी जो जो चीज़े है मतलब जो डेकॉप पोचिन अपकिन के उपर जो designs है उसको मैं paint नहीं कर रही हूँ मैं बस उसी color से हर एक चीज़ को highlight कर रही हूँ अब देख सकते हैं तो जैसे कि flowers हो गए butterflies हो गए इस तरह से दीरे-दीरे हमें उसी shape में उसी ही colors को लेके same shades को लेके highlight करना है तो यह हो गया हमारा second step color apply करने के बाद तो अगर इस तरह से आप पर करते हैं तो दीरे-दीरे आप देखोगे आपको दीखेगा कि यह merge होते जा रहा है मतलब जो effect पहले जो देखता था napkin का separate separate choose के parts दीखते थे वो अब नहीं दीख रहे हैं तो यह इस तरह से हो जाता है तो इसके बाद मैंने कुछ leaves इसमें add किये है और कुछ इस तरह से कुछ additions इसमें किये है और आप जो birds है जो branches है जिस पे वो birds है उसको भी मैं highlight करूंगी तो color करने की बाद क्या होता है कि कुछ portion fade हो जाता है इसलिए हमें highlight करना होता है बाद में तो इस तरह से मैंने कुछ leaves इसमें add किये है तो इस तरह से आप कुछ add भी कर सकते है चाहिए तो आप कुछ design आपके मन से भी बना सकते है तो जो birds है उसको तो मैंने ही change करूगी लेकिन थोड़े थोड़े colors उसमें भी मैंने highlight के लिए add किये है अब मैंने यह पे एक permanent marker लिया है और जब coloring details हो जाते है उसके बाद मैं यह marker से इसे outline करूँगी और इसके वज़े से यह बहुत और भी अच्छे से highlight हो जाएगा तो marker के साथ पूरा जो design है उसको मैं outline करूँगी तो outline होने के बाद कुछ इस तरह से यह artwork दिख रहा है तो जैसे कि मैंने आपको step by step बताया कि किस तरह से हमें यह deco page work को complete करना है तो अब देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छे से एक दूसरे में merge हो गया है उसके बाद मैं इसमें कुछ garden related thought लिखने वाली हूँ यह DIY बनाने का परपजी यह है कि मेरी garden में मुझे कुछ thoughts add करने है और इसलिए मैंने यह DIY को choose किया और उसके बाद मैं इसमें कुछ beautiful सा thought लिखने वाली हूँ और जो font है यह मैंने खुछ से ही अपने हाथों से ही पहले pencil से draw कर लिया है और उसके बाद acrylic color से white acrylic से मैं इसे dark करूँगी अगर आप चाहते हैं कुछ आपके मान पसंद का font तो आप लिख सकते हैं या फिर आप print लेके भी उसे लिख सकते हैं तो इस तरह से आप मैं इसे complete करूँगे कि सकते हैं हमारा complete artwork ट्राइ होने के बाद मैं अब इस पे वार्णिश अपलाई कर रही हूँ और जो हमारा font का portion है उसे मैंने थोड़ा सो smoky effect दिया है वार्णिश के help से ही जो marker था हमारा मैंने उसे थोड़ा से spread करके थोड़ा इस तरह से smoky effect देने का ट्राइ किया और उसके बाद पूरे artwork पे मैंने वार्णिश अपलाई किया है तो इस तरह से हमारा जो first DIY है वो complete हो गया है अब देख सकते हैं बहुत ही beautiful यह artwork लग रहा है और इसके बाद हम चलते हैं next DIY की तरफ उसके लिए मैंने जो यह pot के बेस के लिए जो plate यूज होते हैं वो लिए हैं और similarly मैंने यहाँ पर भी एक deco patch napkin लिया है कुछ इस तरह से design है इस napkin के उपर और इसी तरह से जो best उसका paper है वो मैंने निकाल दिया है और आप मैं क्या करने वाली हूँ जितने भी यह designs है इसके उपर जो आप देख रहे है flowers जो बड़े flowers है चोटे flowers है कुछ butterflies है birds है इस सब को मैं अलग-अलग cut करने वाली हूँ तो इस तरह से आप चाहिए तो हाथ से भी cut कर सकते हैं या scissor की help से cut कर ले तो इस तरह से मैंने यह cut कर लिये हैं और इसके बाद आप जो plate है उसके उपर directly मैं mod pouch लगाने वाली हूँ मैंने यहापे कुछ best primering इसको नहीं की है मैंने directly ही यह जो हमने cut किये थे इसके parts तो इसको हमें इस तरह से धीरे-धीरे stick करते जाना है जो यह napkin stick करने की technique है जो पहले DIY में मैंने बताई थी आपको similar way में हमको करना है और इस तरह से धीरे-धीरे इस napkin को stick करते जाना है तो stick करने से पहले आप जो है इसके जो side के edges है इसको हाथ से cut कर ले हमको इसको straight नहीं रखना है और जब हम आगे जाके इसे merge करते है किसी भी pen के साथ या किसी भी other style के साथ तो यह अच्छे से merge हो जाते इसलिए इनके जो age है इसको हमें हाथ से cut कर लेना है और similar technique से यह सारे जो paper से मैंने यहाँ पे stick कर लिये है और जो दो plates है उस पे इस तरह से मैंने यह stick कर लिया है उसके बाद जो middle वारा portion है उसको मैं acrylic color से paint करूंगी और जो designs के बीच में जो gaps form हुए है और इस तरह से उसे हमें feel करना है paint के साथ तो यहाँ पे मैंने white acrylic paint का ही use किया है और इस तरह से मैं अभी इसे paint करूंगी और जो gap से उसे भी मैं यह paint के साथ cover करूंगी तो यही होता है जब आप नैपकिन को हाथ से cut करते हैं तो वो अच्छे से जब आप उसके उपर paint करते हैं उसको फिर वो अच्छे से merge हो जाता है और जो भी portion है gap से उसे मैं पूरा white color paint से ही fill करूंग और उसकी बाद जो center portion है वहापे मैंने थोड़ा सा different color लिया है और इस तरह से आपे हमें इसे complete करना है तो इस तरह से जो white color और beach में का color है वो fill हो गया है उसके बाद इसका जो age है उस पे मैंने same color जो teragota color है वही apply किया है brown color और उसे मैं अभी age पे apply करूंगी तो आप देख सकते हैं हमारा जो paint हमने जो लगाया है वो complete हो गया है जब हम मैंने पहले भी आपको बताया कि जब हम इसके base color apply करते हैं तो थोड़ा सा जो इसका napkin के उपर जो designs होती है थोड़ी से fade हो जाती है और end में हमको उससे थोड़ा सा highlight करना होता है paint के साथ ज़रूरी नहीं है कि आप उसको highlight ही करें इतना ज़रूरी नहीं है लेकिन मैं थोड़ा सा उसको similar colors के साथ ही उसको outline करूंगी और थोड़ा सा highlight करूंगी तो मैंने जितने भी designs पे जितने भी colors है उसी colors के साथ ही इसे highlight किया है तो जो भी design थोड़ा सा fade हो गया है वो दिख जाएगा तो इस तरह से अब मैं पूरे designs को complete कर लूँगी तो अभी तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को subscribe किया है मैं उनको welcome करूंगी और अभी तक जिन लोगों ने subscribe नहीं किया है वो ज़रूर subscribe कर लीचिए और बने रही है मेरे साथ आगे आने वाले videos में मैं बहुत ही अलग paintings, Indian art forms, अलग तरह के painting forms, art, DIYs, crafts, home decor, ideas इस तरह की videos upload करती हूं मेरे चैनल पे तो आप ज़रू subscribe कीचिए और बने रही है मेरे साथ तो और वीडियो को like and share ज़रूर करना तो यह जो designs है वो सारे highlight हो गए है और आप देख सकते हैं कितने bright और colorful यह designs लग रहे हैं और बहुत अच्छी तरह से मर्च हो गए हैं अभी जो center portion है जो हमने खाली रखा था वाकर मैं एक thought लिक रही हूँ यह thought मुझे बहुत ही पसंद आया और यह मैं अपने garden related ही लिक रही हूँ तो कुछ इस तरह से मैंने यह thought लिका है और जो हमने second plate बनाई है उसके उपर भी मैं एक thought लिकने वाली हो और इस तरह से मैं अपने garden में इसे लगाऊंगी और इस तरह से हमारा जो यह second DIY है हमने complete कर लिया है यह दोनों plates ready हो गये है और इसको मैंने end में varnish से seal किया है और मैं इसको अपने balcony wall में या garden wall पे इसे लगाऊंगी तो इस तरह से यह चो plates है यह ready हो गये है तो next अब हम चलते हैं हमारी third DIY की तरफ जो third art है उसके लिए मैंने यह जो एक टोकरी ली है यह मैंने पहले ही पहले इसे इस तरह से paint किया था और इसका color जो है अभी यह fade हो गया है अब फिर से में इसके उपर कुछ color apply करूंगी और इसके लिए मैंने similarly acrylic colors का ही use किया है और center से इस तरह से start होते हुए हमें colors को apply करना है सबसे पहले अब देख सकते हैं मैंने black color जो है वो center portion में fill किया है और इस तरह से कुछ patterns बनाते हुए मैं directly ही color से apply करूंगी यह बहुत ही easy DIY है और बहुत ही beautiful दिखता है होने के बाद यह आसानी से आपको मिल जाएगा और आप इस तरह से इसे paint करके अपने बाटकरी को decorate कर सकते हैं तो कुछ इस तरह से randomly ही मैंने design को directly brush से ही बनाया है और paint किया है थोड़े से मैंने यह पर combination रखा है जैसे की yellow, black, orange color का थोड़े से bright colors यह पर use किये हैं और जब यह colors apply करके complete हो जाएंगे हम इस पर कुछ mirror stick करेंगे और उसके बाद यह बहुत ही effective दिखेगा DIY है थोड़ा सा highlight करने के लिए आपे मैंने यह white color से इसकी bordering की है और इसके बाद जब यह color dry हो जाएगा completely उसके बाद हम इसके उपर mirror stick करेंगे तो center से start होते हुए कुछ इस तरह से हमें mirror stick करने हैं मैंने mirror जो है वो random कुछ pattern design से ही इसको stick किया है इस तरह से तो देख सकते हैं कितनी decorative लग रही है और मैं इसे इसे भी similarly अपने garden या balcony wall पे लगाऊंगी और अपनी garden को decorate करूंगी तो इस तरह से हमारे जो तीनों DIY है वो complete हो गए है और आप देख सकते हैं मैंने अपनी balcony wall पे हैंग किया है ये thought के साथ और ये DIY के साथ ये बहुत ही खुबसूरत लग रहा है ये जो plate से हमने बनाई थी और ये center वाली जो टोकरी है इसे भी मैंने हैंग किया है अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें